आज हम Griffith's experiment को डिटेल में समझेंगे। इस एक्सपेरिमेंट के द्वारा स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया में सबसे पहले transforming principle को खोजा गया था। फ्रेडरिक ग्रिफिथ ने 1928 में ये एक्सपेरिमेंट किया था और ये पहला एक्सपेरिमेंट था जो transformation के कंसेप्ट को बताता था। ये बताता था कि जो बैक्टीरिया है वो अपने जेनेटिक मटेरियल को ट्रांसफ़र कर सकता है दूसरे बैक्टीरिया में एक प्रोसेस के द्वारा, जिसको कहते हैं transformation. ग्रिफिथ ने इसे transforming principle कहा। एक्चुअली जो ग्रिफिथ थे वो transformation को स्टडी ना करके उस समय निमोनिया की वैक्सीन को बनाने की पॉसिबिलिटीज़ खोज रहे थे। इसलिए मैंने एक स्टोरी इंक्लूड करी है आज के वीडियो में, जो कि आपके नोट्स का तो पार्ट नहीं है, बट ये कॉन्सेप्ट को समझने के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। 1918 से 1920 तक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान और उसके बाद स्पेनिश फ्लू का पैंडमिक था, जो कि H one N one influenza A virus के कारण हुआ था। इनके पेशेंट्स में ये पाया गया कि ज़्यादातर जो डेथ्स थी उसका मेजर कॉज या सीरियस कॉज था स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का सुपर इन्फेक्शन, यानी उन पेशेंट्स में स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया का इन्फेक्शन। और क्योंकि ये दोनों ही अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक को इन्फेक्ट करते थे तो इसके के कारण जो कॉज था डेथ का ये बना हुआ था। तो ग्रिफिथ जो थे वो निमोनिया की वैक्सीन बनाने की संभावनाओं को तलाश रहे थे। उसी दौरान उन्होंने transformation के कंसेप्ट को डिस्कवर किया, यानी खोजा। सबसे पहले transformation क्या होता है वो जान लेते हैं। हम सभी जानते हैं कि जो बैक्टीरिया है वो मल्टीप्लाई करता है बाइनरी फिजन के द्वारा, लेकिन वो रिकॉम्बिनेशन यानी हॉरिजॉन्टल जीन ट्रांसफ़र भी करता है, जिसके कि तीन मेथड्स हैं या तीन प्रोसेसेस हैं, transformation, कंजुगेशन और ट्रांसडक्शन। transformation के प्रोसेस में जो कॉम्पिटेंट बैक्टीरियाज होते हैं वो मीडियम या एनवायरनमेंट में प्रेजेंट फॉरेन जेनेटिक मटेरियल या नेकेड डीएनए को अपने जीनोम में इंटीग्रेट कर लेते हैं और इस प्रोसेस को कहते हैं transformation. transformation के लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड कर रखी है, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन एंड transformation. उसका लिंक आपको आई बटन पे क्लिक करके मिल जाएगा, आप उसे वहाँ से देख सकते हैं। अब हम जानते हैं ग्रिफिथ एक्सपेरिमेंट्स की रिक्वायरमेंट क्या थी। सबसे पहले स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, ये एक gram positive spherical facultative anaerobic, यानी ये एक्चुअली एनारोबिक है बट ये एरोबिक कंडीशन में भी सर्वाइव करता है। ये एक बैक्टीरिया है। दूसरा स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया हीमोलिटिक है, यानी ये आरबीसीज को ब्रेक डाउन कर देता है या आरबीसीज का लिसिस कर देता है और यही मेजर कॉज है निमोनिया के इन्फेक्शन का, स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया, और ये कॉज करता है लंग इन्फेक्शन। मेनली ग्रिफिथ ने स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया निमोनिया बैक्टीरिया के दो स्ट्रेन्स लिए थे। पहला स्ट्रेन था टाइप थ्री एस स्ट्रेन और दूसरा था टाइप टू आर स्ट्रेन। जो टाइप थ्री एस स्ट्रेन था वो एक वायरुलेंट स्ट्रेन था, यानी वो होस्ट की डेथ कॉज कर देता था। इसमें एक लिपोपॉलीसेक्राइड कैप्सूल प्रेजेंट रहता था, जिसके के कारण इस लिपोपॉलीसेक्राइड कैप्सूल के कारण इसका एक स्मूथ अपीयरेंस रहता था, यानी ये दिखने में स्मूथ दिखता था, इसलिए इसका एस स्ट्रेन नाम पड़ा। दूसरा स्ट्रेन उन्होंने जो लिया था टू आर स्ट्रेन, वो ए वायरुलेंट था, यानी वो होस्ट की डेथ कॉज नहीं करता था और उसमें लिपोपॉलीसेक्राइड कैप्सूल एब्सेंट था, इसलिए उसको आर स्ट्रेन कहा जाता था। जो हमारे स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया के स्ट्रेन थे वो फ्रेड न्यूफ्लेड न्यूफेल्ड जो एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने तीन न्यूमोकोकल टाइप्स डिस्कवर किए थे, वन टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री। तो अब हम समझते हैं, ये तो हमारा रिक्वायरमेंट हो गया। अब इस एक्सपेरिमेंट का क्या प्रोसीजर था। इस एक्सपेरिमेंट को चार पार्ट्स में परफॉर्म किया गया। इसमें इसके मेथड में पार्ट वन में टाइप थ्री एस यानी कि स्मूथ वाले जो हमारा स्ट्रेन था उसको कल्चर किया गया कल्चर प्लेट्स पे और स्मूथ कॉलोनीज़ हमें कल्चर के दौरान दिखी। और इधर टाइप टू आर स्ट्रेन को कल्चर किया गया कल्चर प्लेट पे और हमें रफ शेप्ड कॉलोनीज़ मिली। फिर इन कॉलोनीज़ में से बैक्टीरिया को लिया गया और माइस में इंजेक्शन के द्वारा इंजेक्ट किया गया। इंजेक्शन के बाद जो एस स्ट्रेन था उसमें माइस जो है वो मर गया बाय कॉजिंग निमोनिया, तो उसको निमोनिया हो गया और माउस की डेथ हो गई। क्योंकि तो इसमें ग्रिफिथ ने कहा कि जो लिपोपॉलीसेक्राइड का कैप्सूल है इसने इस टाइप थ्री स्ट्रेन को प्रोटेक्ट कर लिया और वो जो माइस है उसके इम्यून इम्यून सिस्टम से फाइट करके वो विन जीत गया और उसने निमोनिया कॉज कर दिया। इसके बाद टाइप थ्री एस स्ट्रेन भी जो डेड माउस था उससे उन्होंने ग्रिफिथ ने रिकवर किया। इधर दूसरी सिचुएशन में जो इन्होंने इंजेक्ट किए थे टाइप टू आर स्ट्रेन, उसके द्वारा माउस जो है वो किल नहीं हुआ और हेल्दी रहा। तो उन्होंने सोचा कि क्योंकि इसमें लिपोपॉलीसेक्राइड कैप्सूल नहीं है इसलिए ये जो बैक्टीरिया है वो माउस के इम्यून सिस्टम के से हार गया और जो माइस है वो हेल्दी रहा और किल नहीं हुआ। ये था पार्ट वन। पार्ट टू में इन्होंने जो type three S smooth strain था के बैक्टीरिया को हीट ट्रीटमेंट के द्वारा किल कर दिया, बैक्टीरियल सेल्स को मार दिया और मरी हुई बैक्टीरियल सेल्स को माइस में इंजेक्ट किया।
इससे इन्होंने रिज़ल्ट देखा कि जो माइस था वो मरा नहीं। इससे उन्होंने ये इन्फ्रेंस निकाला कि जो इन्फेक्शन का कॉज है वो बैक्टीरियल सेल है, ना कि बैक्टीरियल सेल के द्वारा प्रोड्यूस किया हुआ कोई केमिकल, क्योंकि जो बैक्टीरियल सेल किल हो गई तो माइस नहीं मरा। फिर इनका जो पार्ट थर्ड था एक्सपेरिमेंट का, उसमें उन्होंने जो टाइप थ्री एस स्ट्रेन का जो बैक्टीरिया था उसको उन्होंने ऐड, हीट किल्ड बैक्टीरिया को ऐड किया टाइप टू आर स्ट्रेन के बैक्टीरिया में और इन दोनों का कॉम्बिनेशन जो है वो इंजेक्ट कर दिया माइस में। इस टाइम रिज़ल्ट में उन्होंने पाया कि जो माइस है वो किल्ड हो गया या मर गया निमोनिया के कारण। फिर उन्होंने इस मरे हुए माइस से फोर्थ एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया, जहां इन्होंने इस डेड माउस के अंदर ज़िंदा टाइप टू आर स्टेन और टाइप थ्री एस स्टेन को आइसोलेट किया, यानी निकाला इस डेड माइस से। तो इनके पास अब चार पांच रिजल्ट्स थे। पहला रिज़ल्ट ये था कि टाइप थ्री एस जो है जब उसको इंजेक्ट किया गया माइस में तो उसने होस्ट को किल कर दिया। जो टाइप टू आर स्ट्रेन था जब उसको इंजेक्ट किया गया माइस में तो उसने माइस को किल नहीं किया, यानी निमोनिया कॉज नहीं किया और माइस नहीं मरा। फिर इन्होंने हीट किल्ड जो टाइप थ्री स्मूथ स्ट्रेन था उसको जब इंजेक्ट किया माइस में तो माइस नहीं मरा, उसे निमोनिया कॉज नहीं हुआ। फिर इन्होंने जब हीट किल्ड और टाइप थ्री एस और टाइप टू आर का जो कॉम्बिनेशन था, जब उन्होंने इस कॉम्बिनेशन को माइस में इंजेक्ट किया तो माइस मर गया, जो होस्ट माइस था वो मर गया निमोनिया के कारण। तो इन्होंने इससे कंक्लूजन ये निकाला जो टाइप टू आर स्टेन है वो ट्रांसफॉर्म हो गया टाइप थ्री एस स्टेन में बाय अ transforming principle, जो कि एक्चुअली किल नहीं हुआ था टाइप थ्री एस स्ट्रेन में, और वो उसने टाइप टू आर स्ट्रेन को ट्रांसफॉर्म कर दिया और उसको भी लीथल यानी किलर बैक्टीरिया बना दिया। तो यहाँ पे हमारा एंड होता है Griffith experiment के चैप्टर का। अब नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे डिफरेंट टाइप्स ऑफ म्यूटेशन। अगर आज के वीडियो से रिलेटेड आपके कुछ क्वेश्चंस या क्वेरीज हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन करिए। और जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि आपको मेरा कंटेंट अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को, जो कि है biotechnology lessons by doctor Shaifali Mathur.